नागपुर में congress नेता rahul gandhi के बयान को लेकर हंगामा देखने को मिल रहा है. rahul gandhi ने नागपुर में एक कार्यक्रम में कहा कि वो रायबरेली में सांसदों की एक बैठक में हिस्सा लेने पहुंचे थे. congress नेता ने कहा कि गलती से उन्होंने वहां मौजूद अधिकारियों से नाम पूछ लिया. वहां जितने भी अधिकारी तैनात थे उनमें से अधिकतर एक दो समुदाय से ही थे. rahul gandhi ने इस बयान के माध्यम से बीजेपी की केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार को घेरना चाहा था. rahul gandhi लंबे समय से शीर्ष पदों पर ओबीसी, एससी और एसटी समुदाय के प्रतिनिधित्व को लेकर आवाज उठाते रहे हैं. नागपुर में rahul gandhi ने कल दो बयान दिया था. उसके जवाब में यूपी सरकार के मंत्री Dinesh Pratap Singh ने congress नेता पर हमला बोला है. उन्होंने कहा कि न्यायालय के जो जज हैं, क्या उन्हें मोदी जी ने नियुक्त किया है? सभी जज congress के सरकार में ही नियुक्त हुए हैं. उन्होंने कहा कि आज की तारीख में rahul gandhi जी अपने काम उजागर कर रहे हैं. उन्होंने सवाल किया कि rahul gandhi जी ने देश के लिए क्या किया, बताया जाए. rahul gandhi जी स्पष्ट करें कि congress में कितने पदाधिकारी दलित पिछड़े हैं, वह देश की जनता बताए. देश की सरकार किसी के साथ अन्याय नहीं कर रही है. मोदी योगी की सरकार जनता के हित में काम करती है. rahul gandhi जी दिशा की बैठक को एम पी की बैठक कह रहे हैं. यह दुर्भाग्य है देश का कि rahul gandhi जी जैसे नेता ऐसा बयान दे रहे हैं. rahul gandhi ने नागपुर में एक कार्यक्रम में कहा कि वो रायबरेली में सांसदों की बैठक में हिस्सा लेने पहुंचे थे. congress नेता ने कहा कि गलती से उन्होंने वहां मौजूद अधिकारियों से नाम पूछ लिया. वहां जितने भी अधिकारी तैनात थे उनमें से अधिकतर एक दो समुदाय से ही थे. rahul gandhi ने आगे कहा कि कभी-कभी मैं गंगाराम अस्पताल जाता हूं, वहां मैं खोजता हूं कि कहीं से भी एक भी ओबीसी डॉक्टर मुझे दिख जाए, कोई दलित, आदिवासी और अल्पसंख्यक समाज का डॉक्टर नहीं दिखता है. rahul gandhi ने कहा कि कॉरपोरेट इंडिया में खोजता हूं कि कहीं कोई नाम दिख जाए, नहीं दिखता है. rahul gandhi बोलते हुए यहां तक कह गए कि न्यायपालिका में भी हाई कोर्ट में प्रतिनिधित्व नहीं दिखते हैं. इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं.